नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करते हैं हिंदी Film kill. मेरी इस फिल्म को रेटिंग है तीन। ये भारत की पहली hundred percent action thriller film है। दर्शकों ने ऐसा एक्शन आज तक किसी भी हिंदी फिल्म या साउथ की फिल्म में नहीं देखा होगा। बात करते हैं एक्टिंग की। पूरी फिल्म में छाए हुए हैं फिल्म के हीरो लक्ष्य लालवानी। कमाल की स्क्रीन प्रेजेंस है, जबरदस्त एक्टिंग है, हाइट है, बॉडी है और एक्शन सीन तो उन्होंने कमाल के किए हैं। कमांडो के रोल में परफेक्ट चॉइस रहे मिस्टर लक्ष्य। Thank God कि करण जौहर ने नेपोटिज्म से बाहर आकर फिल्म इंडस्ट्री को एक नया चेहरा और बहुत ही खूबसूरत एक्शन हीरो दिया है। लक्ष्य कई मायनों में टाइगर श्रॉफ, वरुण धवन, कार्तिक आर्यन से हजार गुना बेहतर एक्टर हैं और उनका भविष्य बेहद उज्जवल है। वैसे लक्ष्य टीवी दर्शकों के लिए नए नहीं है। 2015 में उन्होंने वेरियर हाई की, उसके बाद अधूरी कहानी हमारी, फिर प्यार तूने किया क्या, परदेश में है मेरा दिल और पोरस। लेकिन 2019 में उनको साइन किया करण जौहर ने फिल्म दोस्ताना टू के लिए, जो कुछ रील बनने के बाद बंद हो गई थी। उसके बाद उन्होंने दूसरी फिल्म शुरू की करण जौहर की, बेधड़क, जिसमें उनके अपोजिट थी संजय कपूर की बेटी साहना कपूर। ये फिल्में भी बंद हो गई। फिर जाके तीसरी Film kill बनी और अब दर्शकों के सामने आई है। फिल्म की हीरोइन है तान्या मनिकतला। छोटा सा रोल है, डिसेंट है, लेकिन उनमें हीरोइन मटेरियल के कोई गुण नजर नहीं आते। बतौर कमांडो जो लक्ष्य के साथ नजर आएंगे वो है अभिषेक चौहान। छोटा सा रोल है लेकिन प्रभावशाली एक्टिंग की है। सबसे ज्यादा फिल्में लक्ष्य के बाद प्रभावित करते हैं राघव जुयाल, जिनकी पहली फिल्म थी किसी का भाई किसी की जान, जिसमें वो नजर आए थे जूनियर आर्टिस्ट। लेकिन इस फिल्म में वो पूरी तरह एक्शन में है, एक साइकिक कैरेक्टर है उनका, डायलॉग डिलीवरी जबरदस्त है, जो वन लाइनर कॉमिक डायलॉग उनसे बुलाए गए हैं आपको एंटरटेन भी करेंगे और एक खूंखार विलेन भी नजर आएंगे। तो राघव ने इस फिल्म में काफी प्रभावित किया है, इसमें कोई शक नहीं। बाकी सपोर्टिंग स्टार कास्ट में है हर्ष छाया, आशीष विद्यार्थी और भी ढेर सारे कलाकार, और सबका भी इन्हें काफी अच्छा लगा फिल्म में। डायरेक्शन, इस फिल्म को डायरेक्ट किया है निखिल नागेश भट्ट ने। बेहद कसा हुआ डायरेक्शन है, जबरदस्त एक्शन के साथ उन्होंने अपनी कहानी को काफी जस्टिफाई किया है। नागेश इससे पहले ओटीटी के लिए हुड़दंग और अपूर्वा जैसी फिल्में बना चुके हैं और ये बड़े पर्दे पर उनकी पहली फिल्म है। डेफिनेटली फिल्म आपको काफी तरह से प्रभावित नजर आएगी। हॉलीवुड फिल्म बुलेट ट्रेन जिसमें थे ब्रैड पिट और स्पीड, लेकिन सही मानों में ये पहली हिंदी एक्शन फिल्म है जो पूरी तरह से ट्रेन में शूट की गई है। वैसे 1980 में फिल्म आई थी बुलेट ट्रेन बी आर चोपड़ा की, लेकिन उसमें एक्शन कम एंटरटेनमेंट ज्यादा था। स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग, इस फिल्म की स्टोरी लिखी है खुद डायरेक्टर निखिल ने। फिल्म की कहानी बहुत ही छोटी सी है कि फिल्म का हीरो लक्ष्य कैसे राजधानी ट्रेन में जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड से मिलकर बाद में 40 गुंडों से बदला लेता है। लोग बोलते हैं कि फिल्म में कहानी नहीं है। वैसे आज तक कौन सी एक्शन फिल्म में आपको कहानी नजर आती है, चाहे हिंदी फिल्म में ले लो या हॉलीवुड की फिल्म में। स्क्रीन प्ले काफी कसा हुआ है, बांधे रखता है आपको। डायलॉग जो मेन विलेन को दिए गए हैं आपको एंटरटेन करते हैं। काश कुछ अच्छे दमदार डायलॉग हीरो को भी दिए होते। एक्शन, ये पूरी फिल्म एक्शन से भरी हुई है, जिसको Korean action master सी योंग ने डायरेक्ट किया है, उनको असिस्ट किया है परेश शेख ने। पिक्चर की लंबाई मात्र 106 मिनट है। एडिटिंग काफ़ी शार्प है। सेट डिजाइन किया है मयूर शर्मा ने। कमाल की डिजाइनिंग की है राजधानी ट्रेन की। लगता है नहीं है कि वो सेट में फिल्म आए जाई गई है। डीओपी है मिस्टर महमूद का, काबिल तारीफ है। बहुत ही अच्छी लाइटिंग, कैमरा वर्क जबरदस्त रहा थ्रू आउट द फिल्म. तो टेक्निकली बहुत ही पॉलिश फिल्म बनाई है डायरेक्टर नागेश ने। माइनस पॉइंट्स, जहां फिल्म में कई सारे प्लस पॉइंट हैं वहीं माइनस पॉइंट भी है। आपको पूरी फिल्म में जो टिपिकल एंटरटेनमेंट है, जैसे कि रोमांस, नाच गाना, कॉमेडी, वो आपको नजर नहीं आएगी। सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है फिल्म में एक करोड़पति आदमी अपनी फैमिली के साथ ट्रेन में क्यों ट्रेवल कर रहा है, फ्लाइट क्यों नहीं। ट्रेन को लूटने आए हैं पूरी 40 लोगों की फैमिली। ये अटपटा सा लगता है कि चाचा, मामा, उसका भांजा, भतीजा, सभी के सभी एक ही ट्रेन में लूट रहे हैं पैसेंजर्स को। फिल्म काफ़ी कंफ्यूजन करती है कि ये घटना कंपार्टमेंट ए वन में हो रही है, ए टू में हो रही है, ए थ्री में हो रही है। ये टोटल कंफ्यूजन रहा, डायरेक्टर इसको ढंग से एस्टेब्लिश नहीं कर पाया। बॉक्स ऑफिस, सही मानों में ये एक अच्छी खासी एक्शन फिल्म है जो आज तक व्यूअर्स ने नहीं देखा होगा। इसके लिए बधाई के पात्र हैं फिल्म के प्रोड्यूसर करण जौहर, गुनीत मोंगा, अपूर्व मेहता और अचिन जैन। लेकिन सवाल ये उठता है, जिस तरीके का एक्शन फिल्म में दिखाया गया है, क्या यही व्यवहार सेंसर बोर्ड बाकी फिल्मों से भी रखेगी? हमें नहीं लगता। भले ही फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया गया है, लेकिन कई सारे ऐसे सीन हैं जो कच्चे दिल के दर्शक और लेडीज नहीं देख पाएंगे। दिल दहलाने वाले एक्शन सीन है, कई जगह बीभत्स है, हार्ड कोर एक्शन है, सिर फट जाता है, खून खून है। तो ये फिल्म कहीं ना कहीं एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है सेंसर बोर्ड पर कि उनके मापदंड क्या हैं। एक सबसे बड़ी बात है कि इसी फिल्म को हॉलीवुड वाले रीमेक बनाने जा रहे हैं और साथ ही पूरे यूएसए में और यूके में भव्य पैमाने पर kill रिलीज होने जा रही है। फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ डेफिनेटली बहुत ही अच्छा रहेगा और लगता है बॉक्स ऑफिस पर एक अच्छा डिसेंट बिजनेस करने में फिल्म कामयाब होगी। आप ऊट पटांग kalki2898 देखने से बेहतर है कि एक रॉ जेन्युइन एक्शन फिल्म देखने kill जाएं।
Box office film kalki 2898 AD film Thursday को रिलीज हुई थी और फर्स्ट डे का इंडिया का कलेक्शन था करीब 95 करोड़। पेड क्रिटिक्स जो पैसा खा के कुछ भी लिखने के लिए मशहूर हैं, उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि फिल्म ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर है। अक्सर कई सारी फिल्मों को ओपनिंग बहुत ही अच्छी मिलती है, लेकिन चौथे पांचवें दिन पिक्चर सफा चढ़ हो जाती है। वही कुछ हाल हुआ फिल्म कल्कि के साथ। छठे दिन, सातवें दिन, आठवें दिन फिल्म का ग्राफ गिरते गया और फर्स्ट वीक खत्म होते होते फिल्म का कलेक्शन रहेगा मात्र 20 करोड़। और बताया जा रहा है कि 8 करोड़ है तेलुगु का और हिंदी का है 10 करोड़। मतलब prabhas की वैल्यू तेलुगु इंडस्ट्री में खत्म हो चुकी है, जबकि हिंदी में बरकरार है। क्या ये पॉसिबल है? सरासर ये फेक कलेक्शन है। 8 दिनों का 400 करोड़ बताया जा रहा है, वर्ल्ड वाइड 600 करोड़ प्लस। मान भी लेते हैं अगर 400 करोड़ 8 दिनों का हुआ तो मेकर के पास तो आया सिर्फ 160 करोड़। जी हाँ, सिर्फ 40%। फिल्म बनी है 650 करोड़ के महंगे बजट की। मुझे नहीं लगता है कि फिल्म सेकेंड वीक में होल्ड कर पाएगी और मैक्सिमम कलेक्शन रहेगा 200 करोड़ के आसपास। 600 करोड़ यानी मेकर्स के पास है हाथ में सिर्फ 240 करोड़। बैलेंस 400 करोड़ कहाँ से रिकवर होंगे? सैटेलाइट, ओटीटी, डिजिटल, ओवरसीज, ये देखने वाली बात होगी। वैसे भी ये कलेक्शन फेक इसीलिए होते हैं कि मेकर्स और स्टार्स जमकर फैन क्लब को करोड़ों का पैसा देते हैं, टिकटें मुफ्त में बांटते हैं। पहली बार हुआ कि prabhas की फिल्मों की टिकटें फ्री में पैन इंडिया बांटी गई, मुंबई हो, दिल्ली हो, कलकत्ता वगैरह। फिल्म कल्कि का नौवें दिन मुंबई में कितना बुरा हाल हुआ ये मैं आपको बताता हूँ। लेटेस्ट खबर ये है कि आज गेटी में 12 बजे का कल्कि का शो कैंसिल करना पड़ गया। जी हाँ, वजह थी ऑडियंस नहीं थी। एक शो चलाने के लिए कम से कम 20 ऑडियंस चाहिए और मुश्किल से 10 लोग आए थे। थिएटर की कैपेसिटी है 1100। नतीजा शो कैंसिल हुआ कल्कि का और जो 10 लोग थे उनको शिफ्ट कर दिया गया फिल्म kill देखने के लिए। तो बुरी फिल्म का क्या हाल होता है सेकेंड वीक में, ये आपके सामने है। और आज रिलीज हो रही है फिल्म kill, जो बेहद खतरनाक एक्शन थ्रिलर है, उससे भी कल्कि का बिजनेस प्रभावित होगा। और 12 तारीख को आ रही है इंडियन 2 कमल हसन की और अक्षय कुमार की सरफिरा। वैसे 5 तारीख को आने वाली थी अजय देवगन की औरों में दम कहाँ था, लेकिन उसको थिएटर मिलने मुश्किल हो रहे थे, इसीलिए फिल्म की रिलीज पोस्टपोन करके कर दी गई है 2 अगस्त। फिल्म इश्क विश्क रीबाउंड टिप्स की फिल्म पहले हफ्ते में ही सो गई और कलेक्शन रहा मुश्किल से 4 करोड़। पंजाबी फिल्म जट जूलियट 3 दिलजीत दोसांझ की फिल्म ने 8 दिनों में बिजनेस किया 23 करोड़ और ये फिल्म हिट जा रही है। चंदू चैंपियन बहुत ही डिजास्टर साबित हुई बॉक्स ऑफिस पर। फर्स्ट वीक का 35 करोड़, सेकेंड वीक का 18 करोड़ और थर्ड वीक का मात्र 7 करोड़, यानी कि टोटल 60 करोड़ के अंदर पिक्चर निपट गई और मेकर के पास हाथ में है सिर्फ 24 करोड़। फिल्म बनी है 125 करोड़ की लागत की, तो साजिद नाडियाडवाला को एक और जबरदस्त चूना लगा। सही मानों में एक ब्लॉकबस्टर साबित हुई film Munjya. First week 35 crore, second week 32 crore, थर्ड वीक 21 और फोर्थ वीक 7 करोड़, यानी कि अभी तक का कलेक्शन हुआ है 96 करोड़। घसीटते रोते पीटते फिल्म शायद 100 करोड़ के जादुई आंकड़े को छू जाए। फिल्म बनी थी करीब 25 से 30 करोड़ की लागत की और ये 2024 की सही मानों में एक सुपरहिट फिल्म बॉक्स ऑफिस पर साबित हुई। टीपी अग्रवाल जी का स्टार प्रीव्यू थिएटर लोखंडवाला में एक शानदार प्रीव्यू थिएटर शुरू हुआ है जो पूरी तरह से डॉल्बी से सुसज्जित है। इसकी कैपेसिटी है 51। बहुत ही अच्छा एम्बियंस है। इसमें आप press show, press conference, music launch, trailer launch वगैरह कर सकते हैं। पॉकेट फ्रेंडली है और रीजनल फिल्म्स को विशेष डिस्काउंट की सुविधा भी है। उम्मीद है आप इसका भरपूर फायदा उठाएंगे। Welcome to Star Preview Theatre. आप सभी का शुक्रिया चैनल देखने के लिए, लाइक करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए।